यह दिन देखने से पहले में मर क्यों ने गई किसने किया तेरा यहाल किसने किया बता मुझे फूल जैसे चेहरा एक दम जूल गया है भापी कभी से तेरों कैसा बंद करके रखे मेरा बच्चा तेखो ना सुबह से शाम होगी आपके मिया ने पानी नहीं पूछा तु फिकर म पानी नियुक्त पढ़िन गई देवा जो मेरे देवर को चोर बोला तो तो ऊफल देती हूँ असली चोर को देखे तुमारी आखे तो यह सी बंद होती है जासे मिल्ली को देखे कभी उतर की होती है अय होई मिल्लता नहीं है इसले भावे सा इसको पकट कर अंदर डालते र कर रहे हो तुम कर रहे हो 11 साल हो गए यह नोकरी करते हुए अभी तक 11 रुपे परमोशन मिला नहीं तुमको वही रहने के लिए पुलिश का कोटेज वही इंस्टॉल्मेंट पर टीवी फ्रीज और वही जुणना पूरान पती अल में तो केती हूँ जीस दिन तुमस्टली कल अपने पैसे से मेडल खरीदकर तुम्हारी चाती पे लगाईगी यह सरकरी सांड के माफिक मुझे देखके नाक से हुं हुं कर रहे हो खोलो दरवजा खोलो इसको बाहर निकालो चलो अरे पागल होगी क्या कली इसने होटेल माली को पांच लाग का चुना लगा बीस बेचा नहीं ठगाए फ्रोड किया है काच के टुकडों को हीरो के भाव में बेचाए कौन बोलता है उससे फ्रोड किये तुम्हारे पास है अरे उफा मैं नहीं सूट मूट में लिप्टा हुआ जिन्दा सलामत चश्में दीद गवा हूँ मैं यही था जिसने पांच लाग पांच लागे निकलेगा नहीं और पांच लाग की बात कर रहा है हमारी अच्छे अच्छों को नफे के भाव में खरीद कर घाटे में देश दिया है हमारा नाम सेठ माल पानी ऐसे ही नहीं है अच्छा अच्छा मालपानी भाई तुमको चौकस मालूम है कि यह लड़के ने तुमको उल्लू बना है देखो हमारा आख चील का गिद का है जिसको एक दफा देख लेता हूँ ना उसकी तस्वीर हमारे कंप्यूटर के अंदर छप जाता है अरे चरिया बोला रानी महारानी क्योड़की का लाखों का हार है चोरी का है इसलिए 20 माल पाच में दे रहा हूँ में में बेना दो प्राइबियों और आपकवास नहीं मैं एक्दम बराबर बोल रही ऑं अंडर सेक्शन 11 इंडियन पीलल कोड 308 के मुटाविक चोड़का माल बेचने वाला भी चौर कोड़ इतने वाला भी चौर मैं चौर नहीं हालो लोडिक अरे ऐसा क्या देखते हैं मैंने लो पड़ा है लो यह तो मेरी साधी हो गई वरना आज मैं सूप्रेम कोट के सबसे टोप कुर्सी पर बेटी होती समझ गई के अभी देखने महिंख का दोनों पे एसको तो दोस साल की जैल लगेगी लेकिन तुमको भी कम से कम शे चाल की निकाल बाई को एक कम से माल इधर पानी उदर हो गया दूद का दूद पानी का पानी हो गया अरे पांच पेटी गई सो अलग अब चक्की पीषनी पड़ेगी जेल की सो वो अलग अरे जुले लाल मुसीबत से निकाल अरे इतने से काम के लिए जुले लाल को क्यों तकलीफ देता है मैं बोला इधर आ तेरी प्रॉब्लम सॉल्फ करते हैं जेल नहीं जाना चाहता तो जेब में जितना माले निकल अरे जालिम चीले गोसले मैं से मां से निकाल नहां है अच्छा जो कुछ बचा कुछा है लेले भागते भूत की लगोटी है मगर मुझको वो मंत्र बता कि मैं यहां से कैसा है निकलू कंप्लेंट अपिसदेली तो सिंपल अइन तो कॉस्ट ली कबर से दुष्मनी बहुत पहेंगी पड़ेगी ठाक हुआ है हाँ चलो आओ बल्टा यहां सिकाता हूं दूद्पियो इसमें जहर तो तु गोल रही है उसके जीवन में अपनी ममता का हमालाट में टिफिन लेके जाती है वकिल बनके उसको छुडा के लाती है आज हजारों लाखों की एरा फेरी कर रहा है लेकिन कल आईसे गोरक धंदे में फसेगा ना तेरे जजबात काम आएंगे ना मेरी व जादा देर नहीं तहरती अरे उसकी नईयां तो बाद में तहरेगी पहले अपने आधरसों का टाइटेनिक तो संभलो उसके बारे में जम्पी कुछ निकलता है मुझसे तो आगी निकलती है अरे तुए ना आग बुजाने वाली भायर ब्रिगेड तेरे चाचा के बारे में कुछ भी बोलो तीरी मां बर्दास नहीं कर सकते मैं मेरे नहीं कर सकूपके-वरी उस वक्त धरम के नाम पर सारे शहर में दंगे फसाद हो रहे थे हगवान भला करें उन दंगा कराने वालों का जिनके खुद के घरों का तो एक सीसा भी नहीं तूटता लेकिन हजारों बेकसूर लोग बली चर जाते हैं ऐसे में मुझे मुझे लेबर पेंट सुरू हो गया थ अर्फ्यू के अंदर जलती हुई गलियों और महले से होकर वो मुझे अस्पताल लेकर गया था अज उसकी वज़े से मेरी को धरी भरी है याद है ना आपको मानता हूं मानता हूं कि उसके आइसान है हम पर लेकिन उसका एक कर्च उकाने के लिए तूसे पाप के दलदल में चलो मेरे साथ सब इजयाएगा इनको मेरा देवर पापी है क्या है कैसी वाते कर रहे हो भावी आज इस अश्बस्ती मार रहे। सुन लिया वाड़ी अंकल आओ इधा वाड़ी अंकल इनको बताव मेरा देवर कौन है बताव इनको वह बदमाश एक नमबर का लुच्छा लफंगा है घोली मार देना मंगता है उसको देगा सुना रात को जब मैं सोता रहता है तो आके जगा देता है उसने कोई टकलीप तो समय निकाला न तो डिवर्स तो में लूंगी ही लेकिन उसके पहले से बात करके तुम्हां ट्राशप करवा दूंगी उपर तक पहुंचे मेरी रीवाड़े